नमस्कार साथियों, StudyIQ IAS Hindi YouTube channel के भारतीय अर्थव्यवस्था की रमेश सिंह पुस्तक पर आधारित इस लेक्चर सीरीज में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम atuljain है और आज आपकी और मेरी साथ में 25वीं क्लास है। तो 25वीं क्लास यानी कि एक तरह की सिल्वर जुबली जिसको हम कह सकते हैं, एक तरह की रजत जयंती हो गई। तो मैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आप लोग मेरे साथ जुड़े, आप लोग हमारे चैनल के साथ जुड़े। अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसको सब्सक्राइब करें, इसको अपने साथियों को, अपने दोस्तों को, मित्रगणों को बताएं कि आप सभी की, ताकि बाकी सभी लोग भी इस चैनल के साथ जुड़ें और इस चैनल पर चलने वाले भिन्न भिन्न कार्यक्रमों का लाभ उठाएं। तो इस चैनल पर हमने जब ये कार्यक्रम शुरू किया था तो हमारे दिमाग में जो संकल्पना थी वो ये थी, जिस विचार के साथ हमने ये कार्यक्रम शुरू किया था कि अर्थशास्त्र जो है वो सामान्यतः एक जटिल विषय माना जाता है। खास तौर पर रमेश सिंह की जो पुस्तक है, जो कि एक मस्ट रीड है कि सभी बच्चे जो UPSC की तैयारी करते हैं वो इस किताब को जरूर पढ़ना चाहते हैं। सभी की बुक लिस्ट में ये किताब जरूर होती है कि इसको तो खरीदना ही खरीदना है और पढ़ना ही पढ़ना है। लेकिन ऐसा अक्सर देखा गया है कि बच्चे इस किताब को पढ़ना शुरू तो करते हैं, लेकिन कुछ पन्नों के बाद, कुछ एक चैप्टर्स के बाद इसको बीच में छोड़ देते हैं, क्योंकि ये किताब उन्हें अच्छे से समझ में नहीं आती। इस किताब को समझने में उन्हें भारी समस्या का सामना करना पड़ता है। तो हमने जब इस कार्यक्रम को शुरू किया था तो हमने यही समझा था, यही हमने लक्ष्य बनाया था कि इस किताब की जो ये रहस्य है, इस किताब की जो गुत्थी है, इसको आसानी से सुलझा पाएं, इस किताब को आप सभी तक हम सरलता से पहुंचा पाएं, एक ऐसी भाषा में आप तक पहुंचा पाएं, वो भाषा जिसको आप समझते हैं, कुछ ऐसे उदाहरणों के जरिए अर्थशास्त्र के कॉन्सेप्ट आपको समझा पाएं जिन उदाहरणों को आप विजुअलाइज कर पाएं, जिनको आप देख पाएं। तो आपने देखा होगा कि अभी तक हम विषय की परिभाषा से लेकर आर्थिक नियोजन तक, जहां तक हम अभी पहुंचे हैं पिछली 24 क्लासों में, और आज की क्लास में भी उसी दिशा में आगे बढ़ेंगे। हमने यही प्रयास किया है कि हम जो भी अर्थशास्त्र के कॉन्सेप्ट हैं उनको आपकी ही भाषा में पढ़ाएं और साथ के साथ उनको आपके रोजमर्रा के जीवन के उदाहरणों से जोड़कर आपको समझाने की कोशिश करें। यह आसान काम नहीं होता, इसके लिए विचार लगता है, इसके लिए हमको काफी सोचना विचारना पड़ता है, लेकिन यही एक शिक्षक के तौर पर मेरा काम है कि मैं इस तरह के उदाहरण ढूंढूं जिससे आपको चीजें आसानी से समझ में आए। और आप में से इतने लोग अभी तक हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो मैं इस बात को मानता हूं कि निश्चित तौर पे हमारा ये जो प्रयास है वो कहीं ना कहीं सफल रहा है। और इस विषय को पहले आप जिस तरह से समझते थे, जानते थे, उससे बेहतर तरीके से आपने इस विषय को समझना और जानना अब प्रारंभ कर दिया है। तो मैं आपका एक बार दोबारा से अभिनंदन करता हूं कि आपने इन क्लासेस को देखा, इन क्लासेस से आप अब तक जुड़े। आप में से कई छात्रों ने मेरे को रीच आउट किया, आप में से कई छात्रों ने टेलीग्राम पे मेरे चैनल को ज्वाइन किया।
आप में से कई छात्रों ने संदेश लिखे, कमेंट्स लिखे, तारीफ की, प्रशंसा की, मेरे स्वास्थ्य को लेकर अच्छी चीजें लिखी। आपका सभी का इतना सम्मान, इतना प्यार मेरे को मिला, उसके लिए मैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। और मैं आप सभी से आग्रह करूंगा कि ये 25 क्लास जो हैं इनको इनको एक पड़ाव की तरह समझिए। यहां तक जो भी आपने पढ़ा है उसको रिवाइज कीजिए, उसको एक बार दोबारा आत्मसात करने का प्रयास कीजिए और इन क्लासेस से जुड़े रहिए। हम इस बार इसको बीच में नहीं छोड़ेंगे। देखिए, छात्रों के साथ सबसे बड़ी गलती UPSC डोमेन में यही होती है कि वो किसी भी चीज को बीच में छोड़ देते हैं। वो एक प्रक्रिया शुरू करते हैं, एक अध्ययन का तरीका, एक शैली पकड़ते हैं और फिर उस शैली को कुछ दिनों बाद त्याग देते हैं और फिर कोई नई शैली पकड़ने लगते हैं। UPSC की तैयारी में सबसे बड़ी गलती जो सबसे ज्यादा लोग करते हैं वो यही गलती है। तो इस लेक्चर सीरीज के साथ हम लोग कम से कम वो गलती ना करें। हम इस लेक्चर सीरीज को अगर हमने देखना शुरू किया है, अगर हम 25 लेक्चर देख चुके हैं तो आइए प्रयास करें कि और 25 लेक्चर्स देखें, फिर उसके बाद और 25 लेक्चर्स देखें और और 25 लेक्चर्स देखें। इस प्रकार से हम इसको बीच में ना छोड़ें। ये लेक्चर सीरीज मनोरंजक रहेगी, ज्ञानवर्धक रहेगी, ये मैं आपसे वादा करता हूं, ये मेरी जिम्मेदारी है। पर इसको देखते रहना आपकी जिम्मेदारी है, मैं आपको जबरदस्ती दिखा नहीं सकता। इसको देखते रहना आपकी जिम्मेदारी है। तो आप अगर इसको देखते रहेंगे तो आपको विषय जो है और बेहतर तरीके से समझ में आता रहेगा। अब इस क्लास के जो ये प्रेजेंटेशन होती है उसके पीडीएफ, क्योंकि काफी लोग मांगते हैं, काफी लोगों को चाहिए होती है, तो इस क्लास की जो पीडीएफ है उसकी जो आपको प्रेजेंटेशन मिलेगी वो आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। जैसा कि मैं आपको हर क्लास में बताता ही हूं, atuljain UPSC गाइडेंस इस नाम का मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं और इस चैनल पर क्लास होने के बाद ही आपको क्लास की प्रेजेंटेशन प्राप्त हो जाएगी, आपको क्लास की प्रेजेंटेशन मिल जाएगी। इस क्लास के अलावा शाम को 4 बजे मैं हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस के जो संपादकीय होते हैं उनको पढ़ाता हूं। उस क्लास में आप जरूर आइए ताकि समाचार पत्रों और संपादकीयों के परिप्रेक्ष्य में भी आपकी एक समझ का विकास हो। ठीक है, चलिए अब शुरू करते हैं हमारी आज की चर्चा। ये तो हो गई क्लास के पहले की बातें, अब आगे चलते हैं और सीखते हैं आज का हमें एजेंडा क्या है, आज हमें क्या पढ़ना है। एक बार उस दिशा में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले कल का प्रश्न, कल का प्रश्न क्या था? भारत में नियोजन के उद्देश्य आर्थिक होने के साथ साथ सामाजिक भी हैं। इसका उत्तर मेरे को बताने की आवश्यकता है क्या? मैंने देखा कुछ लोगों ने जो कमेंट्स लिखे हैं वो लगभग सही लिखे हैं। ठीक है, बस इसमें याद ये रखिएगा कि आपसे जब कोई प्रश्न पूछा जाता है तो आप केवल उसका उत्तर दीजिए, उसके अलावा और बाकी चीजें मत लिखिए। जैसे कई लोगों ने क्या किया, भारत में नियोजन का जो इतिहास है वो सब भी लिखना शुरू कर दिया। मैंने आपको पहले भी बताई है, वो थ्योरी दोबारा नहीं बताऊंगा अभी। हनुमान जी वाली थ्योरी बताई थी ना आपको कि पूरा पहाड़ नहीं लाना है, केवल संजीवनी वटी लेके आनी है, ठीक है। तो आप बस जितना पूछा गया है उतना ही आप उत्तर दीजिए, अतिरिक्त उत्तर ना दें। तो आर्थिक होने के साथ साथ सारे उद्देश्य जो हैं वो सामाजिक भी हैं। हम यहां से शुरू कर सकते हैं कि सामाजिक उद्देश्य जो हैं, सामाजिक समानता को हमारे आर्थिक नियोजन के क्षेत्र से बाहर रखा गया है, जो मैंने कल बताया। लेकिन उसके बाद भी जैसे जैसे आप आर्थिक विकास करोगे, सामाजिक विकास साथ में चलेगा कि नहीं चलेगा? अगर आप गरीबी कम करोगे तो उससे भुखमरी कम होगी, उससे असमानता कम होगी, उससे समाज में जो भिन्न भिन्न प्रकार के भेदभाव हैं वो कम होंगे। तो आप अगर आर्थिक आर्थिक संसाधन बढ़ाने के लिए आपको मानव संसाधनों का विकास करना है, उन मानव संसाधनों के विकास के लिए आप शिक्षा प्रदान करोगे, जो कि एक सामाजिक समरसता लेके आएगा, एक सामाजिक प्रगति करेगा। आप स्वास्थ्य बेहतर करोगे आर्थिक नियोजन के हिसाब से, क्योंकि आपको मजदूर चाहिए, आपको मानव संसाधन चाहिए। लेकिन अगर लोगों का स्वास्थ्य बेहतर होगा तो उनके जीवन में खुशहाली आएगी, जो कि एक सामाजिक कारक है। तो आर्थिक और सामाजिक कारक जो होते हैं किसी भी देश में, वो एक दूसरे से इतने ज्यादा गुथे हुए होते हैं, इतने ज्यादा इंटरमिंगल्ड होते हैं कि उनको अलग-अलग रख के नियोजन करना दरअसल संभव नहीं होता, और वो एक दूसरे से जुड़े हुए ही हैं। आर्थिक और सामाजिक कारणों में कोई खास अंतर है नहीं, तो इसीलिए आर्थिक नियोजन नियोजन के जो उद्देश्य हैं वो आर्थिक होने के साथ-साथ सामाजिक भी हैं। और स्पेशली आप देखिए, भारत जैसे देश में जब भारत परतंत्र था, वहां से जब भारत आजाद हुआ, तो भारत की समस्याएं जो थी वो इतनी ज्यादा थी कि आप किसी भी आर्थिक समस्या को सुलझाने के लिए जाओ, बड़ी सारी आपकी सामाजिक समस्याएं अपने आप सुलझ जाएंगी। मतलब अगर आपके सामने समस्याएं ही समस्याएं हैं, समझ रहे हैं आप, तो फिर तो आप कुछ भी कर लो, कुछ ना कुछ तो सॉल्व हो ही जाएगा। तो आर्थिक नियोजन के साथ सामाजिक समस्याओं को सुलझाना भी हमारी बहुत बड़ी प्राथमिकता थी उस समय। इसीलिए आर्थिक नियोजन के उद्देश्य जो हैं वो अपने नेचर में, अपनी प्रकृति में सामाजिक भी हैं। इस तरह का उत्तर आपको इस पर देना है। आप उदाहरण दे सकते हैं, एक दो जो मैंने दिए हैं, कोई से भी एक दो उदाहरण इसमें काफी होंगे, इससे ज्यादा की चर्चा की आवश्यकता आपको है नहीं। ठीक है, चलिए एकदम क्लियर है, इसमें कोई खास दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, आज हम बात करेंगे योजना आयोग पर। अब आप में से कई लोग कहेंगे सर योजना आयोग तो अब है ही नहीं, योजना आयोग को तो नरेंद्र मोदी सरकार ने समाप्त कर दिया है, इसको भंग कर दिया है, इस संस्थान को समाप्त कर दिया गया है 2015 में। तो हम इसको क्यों पढ़ रहे हैं? हम इसको इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि भारत की योजना की या नियोजन की जो यात्रा है वो पूरी यात्रा योजना आयोग के द्वारा ही एक तरह से हुई है। 2015 के पहले, जैसा कि मैंने आपको क्या बताया कि देश का आर्थिक इतिहास वास्तविकता में नियोजन का इतिहास है, और ये नियोजन का जो इतिहास है ये पूरी तरह से योजना आयोग द्वारा संचालित था। तो केवल इसलिए कि वो अगर आज नहीं है, वो संस्थान आज नहीं है, उसका मतलब ये नहीं है कि हम जो पढ़ रहे हैं उसको पढ़ने में इसकी महत्ता कम हो जाएगी। मतलब ये तो वही बात हो गई ना कि मुगल वंश खत्म हो गया तो आप इतिहास में मुगल वंश के बारे में क्यों पढ़ते हो? अरे भाई खत्म हो गया, लेकिन इतिहास का एक टुकड़ा है जिस पर मुगल वंश ने शासन किया, तो उसको समझने के लिए हमको मुगल वंश के बारे में पढ़ना पड़ेगा ना। अंग्रेज चले गए भारत छोड़ के, लेकिन तब भी औपनिवेशिक काल के इतिहास के बारे में हम पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते? ऐसे ही योजना आयोग समाप्त हो गया। अब आपसे कोई यो नहीं पूछे, ये नहीं पूछेगा कि योजना आयोग की संरचना के बारे में बताइए, योजना आयोग में कितने सदस्य हैं, कितने सचिवालय हैं। इसलिए आपको ये सारी चीजें मैं पढ़ाऊंगा भी नहीं, ये सारी चीजें आपको पॉलिटी में भी नहीं पढ़ाई जाएंगी। जो भारत की राजव्यवस्था आपको पढ़ाई जा रही है, हमारे ही चैनल पे पढ़ाई जा रही है, उसमें भी आपको योजना आयोग की संरचना क्या है वगैरह वगैरह ये सब अब नहीं पढ़ाया जाएगा, क्योंकि ये सब अब खत्म हो चुका। तो उसकी जो ऐसी डिटेल है कि बताइए कि इसमें कितने सदस्य होते हैं वगैरह वगैरह, ये प्रश्न अब नहीं पूछे जाएंगे। ये जानने की आवश्यकता अब नहीं है कि इसमें तीन सदस्य हैं कि छह हैं, ये सब नहीं जानना। लेकिन दरअसल इसके पीछे विचार क्या था, है ना, इसके पीछे विचार क्या था, इसके पीछे किस तरह की घटनाएं थी, इन्होंने किस प्रकार की गतिविधियां की, ये सारी चीजें जानना हमारे लिए जरूरी है, क्योंकि जो जो इनकी कार्यवाहियां थी उन सभी ने भारत में नियोजन की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया। ठीक है, तो योजना आयोग को हम एक बार समझने का प्रयास करते हैं। योजना आयोग में क्या था? मार्च 1950 में यह मंत्रिमंडल के प्रस्ताव द्वारा निर्मित था। तो भारत सरकार का जो मंत्रिमंडल था उन्होंने एक प्रस्ताव पारित किया और योजना आयोग का निर्माण किया। अब देखिए यह बहुत महत्वपूर्ण है, यह अतिरिक्त संवैधानिक था और गैर वैधानिक था, यानी कि ना तो संविधान में कहीं इसकी चर्चा है। अतिरिक्त संवैधानिक मतलब कि संविधान में इसकी कोई चर्चा नहीं की गई थी, संविधान में भारत के कहीं नहीं लिखा गया था कि एक योजना आयोग होगा। जैसे चुनाव आयोग के लिए लिखा गया है कि नहीं लिखा गया है, कौन सा अनुच्छेद है? 324, उसमें लिखा गया है चुनाव आयोग के बारे में कि एक निर्वाचन आयोग होगा। लेकिन क्या योजना आयोग के लिए ऐसा कुछ लिखा गया है? ऐसा कुछ योजना आयोग के लिए संविधान में नहीं लिखा गया। तो अक्सर क्या होता है, जो चीजें संविधान में नहीं लिखी होती उनको बनाने के लिए संसद एक कानून पास कर देती है। लेकिन योजना आयोग के केस में यह गैर वैधानिक भी था, यानी कि संसद ने भी इसको बनाने के लिए कोई कानून पास नहीं किया।
बस भारत सरकार का जो मंत्रिमंडल था, जो कैबिनेट था, उसने एक रेजोल्यूशन पास कर दिया, उसने एक प्रस्ताव पास कर दिया कि भाई हम आज से योजना के लिए योजना आयोग का निर्माण कर रहे हैं। तो इसके लिए ऐसा माना गया कि भाई ये ये अपने आप में एक शिकायत थी योजना आयोग से कि इसकी जो एक तरह से वैधता थी वो ना तो संविधान से आती थी ना संसद से आती थी। तो ये एक तरह की शिकायत थी कि भाई ये फिर इतना शक्तिशाली क्यों बनाया जा रहा है, मतलब हम एक केंद्रीय नियोजन के लिए एक ऐसी संस्था को क्यों निर्मित कर रहे हैं जो ना तो संविधान से आई है और ना ही संसद से आई है। तो सरकार ने लेकिन इस पर कोई कार्यवाही की नहीं, इसकी वास्तविकता यही थी। और ये क्या था, इसकी संकल्पना क्या थी कि काम क्या करेगा योजना आयोग? आर्थिक विकास से जुड़े मुद्दों पर सरकार के लिए सलाहकार निकाय है, एक विचारक मंडल जैसा है। मतलब ऐसा नहीं है कि योजना आयोग आदेश देगा। देखिए समझिए इस बात को कि योजना आयोग के पास किसी तरह की अधिशासी शक्ति नहीं थी। अधिशासी शक्ति क्या होती है? अधिशासी शक्ति यह होती है कि मैं आदेश दे सकता हूं कि आप ऐसा कीजिए, यह मेरा आदेश है। तो भारत के प्रधानमंत्री के पास अधिशासी शक्तियां हैं कि नहीं है? भारत बिल्कुल है। भारत का प्रधानमंत्री आदेश दे सकता है, दे सकता है ना, बिल्कुल दे सकता है। अगर आप एक जिले के कलेक्टर बनते हैं, क्या आपके पास अधिशासी शक्तियां हैं कि नहीं हैं? बिल्कुल हैं। आप जिले के कलेक्टर बनेंगे, आप आदेश दे सकते हैं कि यह काम किया जाए, ठीक है। लेकिन अगर आप सलाहकार हैं, एक सलाहकार के पास अधिशासी शक्तियां नहीं होती ना। सलाहकार क्या करता है? सलाहकार सलाह देता है कि हमें ऐसा लगता है कि यथोचित विकास के लिए सही रास्ता यह होगा। वो आदेश नहीं दे सकता कि आप ऐसा ही कीजिए। अक्सर हालांकि ऐसा होता है कि सलाहकार शक्तिशाली हो जाते हैं कई बार, तो उनकी बात को मान लिया जाता है, लेकिन वो खुद से ही ऑर्डर नहीं कर सकते। तो, तो ये योजना आयोग जो था ये एक विचारक मंडल जैसा था, ये एक सलाहकार निकाय था। इसके अपने पास ऐसी अधिशासी शक्तियां नहीं थी कि वो इस तरह की चीजें कर पाए। ये याद रखिएगा। प्रधानमंत्री इसके पदेन अध्यक्ष थे। पदेन का मतलब क्या होता है? पदेन का मतलब क्या होता है? एक्स ऑफिशियो, ये नाम सुना होगा आपने। एक्स ऑफिशियो क्या होता है? एक्स ऑफिशियो का मतलब यह होता है कि जो भी आदमी इस पद पर रहेगा वो इसका, जो भी आदमी इस पद पर रहेगा वो अध्यक्ष बन जाएगा। यानी कि भारत का प्रधानमंत्री जो भी व्यक्ति बनेगा वो योजना आयोग का स्वतः अध्यक्ष बन जाएगा। कोई उसके लिए अलग से चुनाव, कोई अलग से मनोनयन, कोई अलग से चयन की प्रक्रिया नहीं होगी। तो अगर जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री हैं तो वो स्वतः इसके अध्यक्ष बन जाएंगे। अगर मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बनेंगे तो वो स्वतः इसके अध्यक्ष बन जाएंगे। 2014 में जब चुनाव हुआ तो जैसे ही नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री बने, वो स्वतः अपने आप ही योजना आयोग के अध्यक्ष बन गए। उसके लिए कोई अलग से मनोनयन नहीं हुआ कि भाई अब हम चुनेंगे कि हमारा अध्यक्ष कौन हो। जो भी आदमी इस कुर्सी पे बैठेगा, इस पद पे बैठेगा, वो सीधे सीधे अपने आप योजना आयोग का अध्यक्ष बन जाएगा।
ठीक है, तो देखिए आप इसकी शक्ति को इमेजिन कीजिए, तो एक शक्तिशाली बॉडी है योजना आयोग, क्योंकि उसका अध्यक्ष कौन है? भारत का प्रधानमंत्री। भारत का प्रधानमंत्री निर्विवाद रूप से भारत में सबसे शक्तिशाली व्यक्ति होता है, तो यह व्यक्ति उसका अध्यक्ष है। और लेकिन भारत का प्रधानमंत्री कोई योजना आयोग के साथ रोजाना तो काम करेगा नहीं। प्रधानमंत्री बहुत व्यस्त व्यक्ति है ना भाई, प्रधानमंत्री को तो बहुत सारे और काम करने हैं, तो प्रधानमंत्री पूरे समय योजना आयोग में नहीं बैठा रहेगा। योजना आयोग के कामों को चलाने के लिए जो है उपाध्यक्ष का प्रावधान किया गया है कि योजना आयोग का एक उपाध्यक्ष भी होगा। और दरअसल ये उपाध्यक्ष जो है ये मुख्य नहीं मुख्य है। जितना भी समन्वय से जुड़ा हुआ काम है योजना आयोग का, वो सारा उपाध्यक्ष ही करेगा। यानी कि एक तरह से योजना आयोग में सबसे बड़ा व्यक्ति जो होगा वो ये उपाध्यक्ष होगा, क्योंकि अध्यक्ष तो प्रधानमंत्री है और प्रधानमंत्री हमेशा योजना आयोग के लिए समय नहीं निकाल सकते, प्रधानमंत्री बहुत ज्यादा व्यस्त हैं। तो प्रधानमंत्री को बस एक पदेन अध्यक्ष बनाया गया है कि भाई अध्यक्ष आप रहेंगे, लेकिन असली जो रोजमर्रा का काम है योजना आयोग का, रोजमर्रा के काम में सबसे जो प्रमुख व्यक्ति है, सबसे बड़ा व्यक्ति, वो इसका उपाध्यक्ष रहेगा। केंद्रीय मंत्रिमंडल के भी छह सदस्य इसके पदेन सदस्य रहेंगे। कुछ ऐसे मंत्रालय जो बहुत महत्वपूर्ण हैं, जैसे वित्त मंत्रालय, उद्योग मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय आदि आदि, उनके जो भी मंत्री होंगे वो भी इसके पदेन सदस्य बन जाएंगे। यानी कि जैसे ही कोई मंत्री उस पद पे पहुंचा, जैसे मान लीजिए अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में शुरुआत में अगर यशवंत सिन्हा वित्त मंत्री थे तो वो इसके पदेन सदस्य बन गए। उसके बाद मान लीजिए यशवंत सिन्हा को हटा के वाजपेयी ने जसवंत सिंह को वित्त मंत्री बना दिया, तो तुरंत ही जसवंत सिंह योजना आयोग के सदस्य बन गए। तो यह भी पदेन सदस्यता है कि आपकी कैबिनेट के कुछ ऐसे प्रमुख मंत्रालयों के जो मंत्री हैं वो सीधे सीधे सदस्य रहेंगे। ये कौन से मंत्रालय होते थे वगैरह वगैरह, ये सारी संरचनात्मक जो डिटेल है वो आपको जानने की अब जरूरत नहीं है, क्योंकि योजना आयोग खत्म हो चुका है। तो योजना आयोग दरअसल उसका कॉम्पोजिशन क्या है और ये सब आपको अब पढ़ने की रटने की कोई खास जरूरत अब नहीं बची, क्योंकि अब योजना आयोग एक बॉडी के तौर पे समाप्त हो चुका है। ठीक है, तो ये हुआ योजना आयोग का शुरुआती खाका। योजना आयोग जो है ये एक स्वायत्त निकाय है। ठीक है, इस बात को समझिए, योजना आयोग जो है वो एक स्वायत्त निकाय है, उस पर किसी भी मंत्रालय का नियंत्रण नहीं है। ये एक स्वायत्त निकाय है। स्वायत्त मतलब एक तरह से ऑटोनोमस बॉडी है। ऑटोनोमस मतलब वो अपने आप को स्वयं चलाती है, उस पर कोई किसी तरह का नियंत्रण नहीं है कि भाई नहीं आप तो यही योजना बना के दोगे, ऐसा नहीं होता। ये एक स्वायत्त निकाय है और ये केंद्र और राज्य मंत्रिमंडलों के संपर्क में रहकर काम करता है और उनकी नीतियों की पूर्ण जानकारी रखता था था क्योंकि अब खत्म हो चुका है तो है नहीं बोलना चाहिए, हर चीज में था बोलना चाहिए। ये एक स्वायत्त निकाय है।
और ये केंद्र सरकार के मंत्रिमंडल के संपर्क में रहता था और हर राज्य की सरकार और मंत्रिमंडल के संपर्क में रहता था। उन वो क्या नीतियां बना रहे हैं, क्या उनका कार्यक्रम है, क्या वो प्राप्त करना चाहते हैं, उस दिशा में वो कैसे काम कर रहे हैं, इस प्रकार की जो चीजें हैं उन पर योजना आयोग एक पैनी नजर हमेशा रखता था। इन सब चीजों की जानकारी योजना आयोग हमेशा रखता था। ठीक है, सभी सामाजिक और आर्थिक नीतियों में परिवर्तन के लिए इसका परामर्श लिया जाता था, क्योंकि परामर्शदात्री समिति थी। और अब आपको समझ में आ रहा है, देखिए ये सभी सरकारों के संपर्क में पूरे समय रहती थी। तो अगर कोई भी ऐसा निर्णय लिया जा रहा है जिसके सामाजिक और आर्थिक प्रभाव होने जा रहे हैं, तो उसके लिए आप योजना आयोग से बात जरूर करते थे। ये बात जरूर की जाती थी, योजना आयोग के साथ बातचीत की जाती थी। और ये परामर्श जो था ये बड़ा खुले दिमाग वाला परामर्श होता था। अक्सर ये तो देखिए, ये परामर्श की डिटेल जो है ये जनता के सामने नहीं लाई जाती थी, ये क्लोज डोर परामर्श होता था, बंद दरवाजे के पीछे ये परामर्श होता था। मतलब आपको पता नहीं चलेगा, जनता के सामने ये विवरण नहीं आता था कि भाई इस परामर्श में योजना आयोग ने क्या कहा, सरकारों ने क्या कहा, राज्य सरकार ने क्या कहा, ये सब आपको पता नहीं चलता था। ये ऐसा इसलिए किया गया ताकि एक स्वतंत्र आदान प्रदान हो विचारों का। होता क्या है कि मान लीजिए कि अगर बंद दरवाजों के पीछे आप बात करते हैं, जो, जो आपको पता है कि जो भी आप बात कर रहे हैं वो सार्वजनिक नहीं होने वाली है, तो फिर आप ज्यादा खुलकर बात करेंगे। आपकी ऐसी समस्याएं हो सकती हैं, उनको आप ज्यादा खुलकर व्यक्त करेंगे। ऐसा होता है कि नहीं होता है? तो ये बहुत महत्वपूर्ण है ना। जैसे मान लीजिए मनोचिकित्सक जो होते हैं, मनोचिकित्सक इसीलिए कहते हैं ना कि भाई हम एक शपथ के अधीन हैं कि हम आप हमें जो भी बताएंगे वो हम किसी को नहीं बता सकते। ये मनोचिकित्सक जो होते हैं वो ये बात को जानना चाहते हैं, क्योंकि अगर आप मनोचिकित्सा के लिए जा रहे हैं तो आपके जीवन के कुछ ऐसी बातें जो बहुत ही ज्यादा इस प्रकार की हैं कि आप उन्हें किसी को नहीं बताना चाहते, वो आप अपने मनोचिकित्सक को बता देते हैं। वो आप इसलिए बताते हैं क्योंकि मनोचिकित्सक आपसे बातें बंद दरवाजे के पीछे करता है और वो ये सुनिश्चित करता है, उसका जो काम है, उसका जो धंधा है, वो ये सुनिश्चित करता है कि ये बातें कभी बाहर नहीं आएंगी। तो ऐसे ही मान लीजिए कोई राज्य योजना आयोग से अतिरिक्त पैसे मांग रहा है और एक ऐसी स्कीम के लिए मांग रहा है जिससे उसको चुनाव में फायदा मिलेगा। ये बातें वो खुलकर तो नहीं कह सकता योजना आयोग से, लेकिन अगर बंद दरवाजे के पीछे है और ये बात बाहर नहीं आने वाली है, तब वो योजना आयोग से खुलकर ये बातें कर सकता है। तो ये परामर्श जो होते थे, ये सारे के सारे परामर्श जो हैं बंद दरवाजे के पीछे होते थे, इनके विवरण जनता के सामने नहीं आते थे। ठीक है, संगठनात्मक तौर पर जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक स्वायत्त निकाय था, किसी के अधीन नहीं था, लेकिन तब भी सरकार की एक आर्थिक संरचना ऐसी होती है कि आपको किसी ना किसी ऑफिस से तो अटैच करना पड़ेगा, तभी तो बजट निकलेगा, वरना इसके जो सदस्य हैं, बाकी जो लोग हैं, उनकी तनख्वाह कैसे आएगी, इसके ऑफिस का खर्चा कैसे आएगा। तो कैबिनेट सचिवालय के साथ ये जुड़ा होता था, कैबिनेट सचिवालय का भाग ये होता था। इसमें अनेकों विशेषज्ञों और पेशेवरों को सम्मिलित किया जाता था। अर्थशास्त्री इसमें होते थे, समाजशास्त्री इसमें होते थे, ऐसे लोग जिन्होंने विकास के लिए अलग-अलग जगहों पर काम किया है वो लोग इसके सदस्य होते थे। वो पेशेवर लोग होते थे, विशेषज्ञ लोग होते थे। और इसको बाद में जाकर धीरे-धीरे कार्यकारी शक्तियां भी प्राप्त हो गईं। तो जो पहले की संकल्पना थी उसमें यह केवल एक सलाहकार बॉडी थी, ठीक है, केवल एक सलाहकार बॉडी थी, लेकिन बाद में इसको कार्यकारी शक्तियां भी प्राप्त हो गईं। कार्यकारी शक्तियां मतलब कि वो अपने, अपनी बातों को अनुकरण करने के लिए कह सकता था, तभी उसके बाद भी योजना आयोग दंडित नहीं कर सकता था। देखिए, तो वो दंडित नहीं कर सकता था, लेकिन कार्यकारी शक्तियां इस तरह की हैं कि वो अपना सचिवालय बना सकता है, लोगों को कह सकता है कि भाई ये हमारी अनुशंसा है, इसका आप जो है पालन कीजिए। अगर नहीं किया तो उसके लिए वो दंडित तब भी नहीं कर सकता। तो इस तरह की कार्यकारी शक्तियां भी योजना आयोग को प्राप्त होने लग गई थी। ठीक है, योजना आयोग के कार्य क्या थे भाई, कौन से प्रमुख कार्य थे योजना आयोग के, एक बार इसको समझ लेते हैं, क्योंकि इन्हीं कार्यों के जरिए उसने योजनाओं को इतने सालों तक चलाया। बहुत ही सरल है, कोई इसमें बहुत ऐसी गंभीर बात नहीं है, बहुत गरिष्ठ बात नहीं है। इसका गठन किया गया था नियोजन में सलाह। देखिए, योजना आयोग को एक संस्थागत तौर पे जिस तरह से बनाया गया था और जिस तरह से वो बना और जिस तरह से वो निकल के आया, वो उसमें काफी फर्क है। एक मीम आता है ना, how it started and how is it going, वैसा ही हो गया कि शुरुआत तो मतलब की गई थी बस सलाह करेगा योजना आयोग, हमें खाली सलाह देगा, बस इतना काम है कि राज्य सरकार हो गई, केंद्र सरकार हो गई, जब भी वो किसी प्रकार के सामाजिक आर्थिक नियमन के लिए, सामाजिक आर्थिक नियोजन के लिए काम करेंगे तो योजना आयोग उसमें अपनी सलाह प्रदान करेगा, ये उसका काम था, इतना काम उसके लिए नियोजित था। लेकिन उसके कामों में सालों के साथ अभूतपूर्व विस्तार हुआ। तो जिस तरह से योजना आयोग एक तरह से सशक्त बॉडी बन के उभरा, एक सशक्त संस्थान बना, इसके कामों में अभूतपूर्व विस्तार देखने को मिला। मतलब जो इसको सोचा गया था कि बस भाई ये तो एक ऐसी सलाहकार सी समिति है, वैसे ये नहीं रह गई, और यहां तक कि ये देश का आर्थिक मंत्रिमंडल कहा जाने लगा। ऐसा कहा जाने लगा कि भाई ये देश की अर्थव्यवस्था को वास्तव में योजना आयोग ही चलाता है। ऐसा कहा जाने लगा कि ये आर्थिक मंत्रिमंडल है, देश का आर्थिक मंत्रिमंडल है, यानी कि अर्थव्यवस्था को लेकर आर्थिक तौर पर जो निर्णय लिए जाते हैं वो जितने वित्त मंत्री लेता है उससे ज्यादा तो योजना आयोग लेता है।
तो ये एक महत्वपूर्ण बात हो गई कि ये बेहद शक्तिशाली संस्थान के तौर पर उभरा। अनेकों संवैधानिक निकायों जैसे वित्त आयोग के अधिकार क्षेत्र में अतिक्रमण किया इसने। जैसे वित्त आयोग जो है ये एक, ये एक संवैधानिक बॉडी है। अगर मैं गलत, मुझे गलत याद नहीं है तो संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत भारत में वित्त आयोग का प्रावधान है, फाइनेंस कमीशन। वित्त आयोग क्या करता है? राज्य और केंद्र के बीच में वित्त का बंटवारा करता है। यह उसका प्राथमिक काम है कि केंद्र और राज्य के बीच में वित्त का बंटवारा करता है, यह उसका संवैधानिक कर्तव्य है। वित्त आयोग उसकी सिफारिश करता है। लेकिन वास्तविकता में होने क्या लगा था कि वित्त आयोग क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा, किसी को पता ही नहीं होता था। वित्त आयोग की अनुशंसाएं आती थी, कोई उस पर ध्यान तक नहीं देता था, क्योंकि ये सारे निर्णय, ये सारे काम कौन करने लगा था? योजना आयोग करने लगा था। और याद रखिए, वित्त आयोग जो है वो संवैधानिक था। वित्त आयोग क्या था? संवैधानिक था। कोई भी बॉडी अगर सबसे सशक्त होनी चाहिए तो वो संवैधानिक होनी चाहिए, उसके बाद वो विधिक होनी चाहिए, यानी कि कानून के द्वारा बनी बनी होनी चाहिए। उसके बाद कोई ऐसी होती है जो कि मंत्रिमंडल द्वारा बनाई गई, यानी कि एक प्रस्ताव द्वारा बनाई गई, मंत्रिमंडल द्वारा बनाई गई। ठीक है, तो देख सोचिए, वित्त आयोग यहां पर है, योजना आयोग यहां पर है, तब भी योजना आयोग जो है वो वित्त आयोग से कहीं ज्यादा शक्तिशाली संस्थान के तौर पर उभरकर सामने आने लगा। वित्त आयोग के कार्य क्षेत्र में उसने पूरा पूरा अतिक्रमण कर लिया। मतलब वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन होता था, कब उसकी अनुशंसाएं आती थी, कोई इनकी परवाह करता ही नहीं था। इसकी परवाह करनी ही लोगों ने बंद कर दी। बस परवाह यह होती थी कि योजना आयोग क्या कर रहा है, योजना आयोग क्या कह रहा है। ठीक है, और इसने अपना स्वयं का एक विशाल नौकरशाही संगठन स्थापित किया, क्योंकि काम था उसके पास अब उस तरह का, इसलिए स्थापित किया कि उसको सारी राज्य सरकारों के साथ निरंतर चर्चा करनी थी, केंद्र सरकार के मंत्रालयों के साथ निरंतर चर्चा करनी थी। ये सब करने के लिए उसने एक बहुत बड़ा एक संगठन भी स्थापित किया अपना खुद का, और योजना आयोग इस तरह से एक बेहद शक्तिशाली संस्थान के तौर पर उभर कर सामने आया। ठीक है, तो कार्य जैसे दिए गए थे और जैसे वास्तविकता में हो गए, उनमें जमीन आसमान का फर्क था। अब जैसे मूल आदेश जो थे, मूल आदेश जो था उसके तहत क्या कार्य थे, जो कैबिनेट ने जो पास किया था प्रस्ताव, मूल आदेश के तहत कुछ काम थे योजना आयोग के। जल्दी जल्दी मैं उनको पढ़ दूंगा, बहुत ही सरल है। देश के भौतिक, पूंजीगत और मानव संसाधनों का मूल्यांकन करो कि भाई देश में संसाधन हैं कितने। आप पहले यह पता करो कि देश में संसाधन हैं कितने। अक्सर ये होता है ना, हम कहते हैं संसाधन तो कम है यार, आप देखने बैठो तो काफी होते हैं। तो आपके पास एक सही उचित मूल्यांकन होना चाहिए कि संसाधन हैं कितने, और इसमें वृद्धि की संभावनाओं की जांच करो कि यार ये संसाधनों में वृद्धि हम कैसे कर सकते हैं। कुछ है नहीं ऐसा, बहुत आसान है। अगला पॉइंट क्या है? संसाधनों के अधिक प्रभावी और संतुलन, संतुलित उपयोग की योजना बनाइए कि संसाधनों का हम और बेहतर प्रयोग करें ताकि हमारे पास आउटपुट बेटर आए। हम संतुलित प्रयोग भी करें ताकि ऐसा ना हो जाए कि एक प्रकार का संसाधन खत्म होना शुरू हो जाए और दूसरे प्रकार के संसाधन का कोई प्रयोग ही ना हो रहा हो। तो इसीलिए संसाधनों का संतुलित उपयोग भी होना चाहिए। प्राथमिकताओं के अनुसार योजना के चरण परिभाषित करो और हर चरण के लिए संसाधनों का आवंटन करो। कि देखिए, आपने जब जब आगे हम पढ़ेंगे, जब इन्होंने योजनाएं बनाई तो योजना बनाई पांच साल की, तो ऐसा तो नहीं है कि सारे काम एक, एक साथ शुरू हो गए और पहले साल से शुरू होकर पांचवें साल में ही खत्म होंगे। हर योजना में कुछ ना कुछ प्राथमिकताएं होती थी। योजना क्योंकि पूरे देश के बहुत सारे क्षेत्रों के लिए बनती थी, लेकिन प्राथमिकता तो कुछ ही होती थी। तो आप पहले यह चीज चिन्हित कीजिए कि इस योजना में आपकी प्राथमिकता क्या है और उस प्राथमिकता के लिए आप किन किन संसा-, आपके, आपको किन किन संसाधनों की आवश्यकता है, उनको आवंटित कीजिए ताकि वो उनकी कमी ना पड़ जाए। ऐसा ना हो जाए कि हम जो प्राथमिकता के साथ जो काम करना चाह रहे हैं वही हम ना कर पाएं। यह महत्वपूर्ण बिंदु है, ठीक है। आर्थिक विकास घटाने वाले कारकों को पहचानो कि भाई देश में ऐसे कुछ कारक तो नहीं है, ऐसी कोई विशेष परिस्थिति तो नहीं है जिससे आर्थिक विकास पर नकारात्मक असर पड़ रहा है। अगर पड़ रहा है तो आप उसको पहचानिए, ठीक है, पहचान के उसको, उसका निराकरण करने के उपाय ढूंढिए। आप ऐसी परिस्थितियों को निर्धारित कीजिए जो वर्तमान में सामाजिक और वर्तमान सामाजिक और आर्थिक दशा में योजना की सफलता के लिए आवश्यक हैं। देखिए, आपकी योजनाएं किसी परिप्रेक्ष्य में कितनी सफल होती है ये इस बात पर निर्भर करती है, काफी हद तक निर्भर करता है कि आपकी सामाजिक और आर्थिक दशा भी कैसी है, है ना। तो जो योजना अमेरिका के लिए काम कर रही होगी, कोई जरूरी नहीं है कि वो भारत के लिए भी काम करे, क्योंकि भारत की सामाजिक और आर्थिक दशा एकदम अलग है, है ना। इसके अनेकों उदाहरण हैं, मैं आपको अनेकों एक उदाहरण दे सकता हूं। एक मैं फिर फिल्म का एग्जांपल दूंगा। एक इमरान हाशमी की फिल्म आई थी, और नहीं ऐसी गाने वाने वाली फिल्म नहीं थी वो, वो बड़ी एक गंभीर फिल्म थी एक। तो उसमें क्या था, इमरान हाशमी एक सेल्समैन बना है जिसमें वो एक बच्चों को जो एक न्यूट्रिशनल पाउडर पीते हैं ना बच्चे दवाई के तौर पे, दूध में मिला के वगैरह, बॉर्नविटा जैसा कुछ, तो ऐसा कुछ मिल्क पाउडर जैसा वो बच्चों को बेचता है। तो एक कंपनी का वो सेल्समैन होता है। अब वो क्या हो, ये पाउडर जो है वो अमेरिका ब्रिटेन में बड़ा सफल रहा है। पाकिस्तान की फिल्म है वो, पाकिस्तान में आधारित है। पाकिस्तान में वो बच्चों को इमरान हाशमी साहब ये बेचते हैं। तो अब क्या होता है, और इससे अमेरिका में, ब्रिटेन में, यूरोपीय देशों में बच्चों को बहुत लाभ हुआ। उनमें जो कुपोषण था वो ठीक होने लगा, तो बच्चों बच्चे मजबूत तंदुरुस्त बनने लगे। तो उनको लगा बड़ा अच्छा प्रोडक्ट है भाई। तो इमरान हाशमी ने जब पाकिस्तान में बेचा तो ऐसा पाया कि कई सौ बच्चे इसके कारण मर गए।
अब इमरान हाशमी बड़े उद्वेलित हुए, बड़े चिंतित हुए कि भाई मैंने बेचा था। तो फिल्म उस पर जो कोर्ट केस चला उस पर आधारित है कि किस प्रकार से वो इस बड़ी कंपनी से लड़े और मुकदमा जीते वगैरह वगैरह। लेकिन इसमें वास्तविकता ये थी कि वो बच्चे क्यों मरे, क्योंकि यूरोप का जो परिवेश था वो एकदम अलग था, पाकिस्तान का जो परिवेश था वो एकदम अलग था। तो उसके लिए ये बहुत जरूरी है कि बच्चे साफ सुथरा पानी पीते हों। अगर बच्चे साफ सुथरा पानी नहीं पी रहे हैं और अगर गंदे पानी में आप उस घोल को मिलाकर पिएंगे तो आपके लिए वो विष जैसा काम करेगा, आपको वो नुकसान करेगा। तो यही देखिए बात यहां पर है कि आपने अमेरिका के लिए एक नीति बनाई, आपको लगा यार ये नीति भारत में भी लगा देते हैं, लेकिन भारत की सामाजिक और आर्थिक दशा एकदम अलग है। तो आपको आपके सामाजिक और आर्थिक दशा के परिप्रेक्ष्य से योजना की सफलता के लिए क्या-क्या परिस्थितियां चाहिए, क्या-क्या आपको उसमें चीजें होनी चाहिए, इनको पहचानना भी योजना आयोग का काम था कि आप अपने परिप्रेक्ष्य के हिसाब से योजना बनाइए। हम सीधे-सीधे अमेरिका की योजना को कॉपी नहीं करेंगे, नहीं कर सकते। तो आप यहां के लिए हमारी परिस्थिति के हिसाब से योजना के चरण जो है आप सोचिए, ठीक है। इसके अलावा योजना के हर चरण में कार्यान्वयन की प्रगति का मूल्यांकन कीजिए कि भाई आपने बहुत सारे चरण स्पष्ट कर दिए कि योजना के पहले चरण में हम ये करेंगे। मान लीजिए सड़कें बनानी है तो आपने तय कर दिया कि पहले चरण में 1000 किलोमीटर की सड़क बनेगी, दूसरे चरण में 2500 किलोमीटर बन जाएगी वगैरह वगैरह। अब पहला चरण समाप्त हो गया, तो आप मूल्यांकन कीजिए इस बात का कि भाई जो आपका प्रगति है क्या वो सही तरीके से हुई, यानी कि 1000 किलोमीटर की सड़क बनी क्या, और अगर बनी तो क्या वो उचित गुणवत्ता की सड़क बनी। ऐसा तो नहीं है कि वो 500 किलोमीटर बनी है पहले चरण में और आपका दूसरा चरण प्रारंभ होने को आ गया है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। और आप अगर ये प्रगति जो है वो ठीक से नहीं हो रही है तो इसमें सुधार कैसे किया जाए ये भी आप बताइए, ठीक है। ये मतलब आसान सी बात है ना, इसमें तो कुछ खास समझने वाली बात है नहीं, बहुत आसान है। इसके अलावा कई बार क्या हो सकता है कि क्योंकि आप एक विशेषज्ञ संस्थान हैं, आप एक ऐसा संस्थान है कि आप में अनेकों विशेषज्ञ भी हैं, आपके पास बहुत सारे स्पेशलिस्ट हैं, अर्थशास्त्री हैं, अपने अपने क्षेत्रों के बहुत बड़े पारंगत लोग आपके पास हैं। तो कई बार क्या हो सकता है कि केंद्र और आ, कि, आ, केंद्र वह होना चाहिए, केंद्र और ये की नहीं, केंद्र और राज्य द्वारा भेजी गई विशेष समस्याओं पर भी आप विचार करें कि कई बार क्या हो सकता है कि मान लीजिए केंद्र सरकार कोई एक योजना लागू करना चाहती है, लेकिन केंद्र सरकार उसमें किसी परिप्रेक्ष्य में, किसी एक बात में, उसके किसी एक आस्पेक्ट में उलझ गई है कि इसको कैसे करेंगे, समझ नहीं आ रहा इसका सही तरीका क्या है, तो केंद्र सरकार उस समस्या को आपके पास भेजेगी। राज्य सरकारें भी ऐसा कर सकती हैं। राजस्थान सरकार ने तय किया कि यार हम अपने यहां बच्चों का टीकाकरण कराना चाहते हैं, उदाहरण दे रहा हूं, है ना, लेकिन हमारे यहां बच्चे तो बड़े सुदूरवर्ती गांवों में रहते हैं, तो टीकाकरण की कीमत बहुत ज्यादा आ रही है, तो इसके लिए हम कैसे प्रबंधन करें, ये वो योजना आयोग से सुझाव मांग सकती है सरकार। अलग अलग समस्याएं आपको भेज सकती है कि आप भाई हमारे को ये प्रॉब्लम आ रही है, आपकी क्या सलाह है, क्योंकि ये एक सलाहकार संस्था है, इसमें विशेषज्ञ हैं बहुत सारे, तो इस तरह की सलाह इनसे मांगी जा सकती है। और अगर इस तरह की सलाह इनसे मांगी जा रही है तो इनको इन समस्याओं पर विचार करना है और अपनी सलाह जो है इन सभी चीजों पर वो प्रदान करनी है। यह भी इनका एक प्रमुख कार्य था। ठीक है, अब देखिए इंपॉर्टेंट जो बदलाव आता है वो बदलाव आता है यहां से कि इनके कामों में विस्तार कैसे हुआ। यहां से एक बड़ा बदलाव हमको देखने को मिलेगा। दसवीं जो पंचवर्षीय योजना थी उसमें इनको दो नए काम सौंपे गए। दसवीं पंचवर्षीय योजना में इनको दो नए काम सौंपे गए और ये दो नए काम क्या थे? दसवीं पंचवर्षीय योजना मेरे ख्याल से 2002 से 2007 तक थी। ठीक है, हालांकि साल अब इंपॉर्टेंट नहीं रह गए, लेकिन तब भी दो नए काम इनको सौंपे गए। सबसे पहले तो एक संचालन समिति होती थी, ये मैंने आपको बताया ना योजना आयोग का स्ट्रक्चर क्या था, ये अब मैं आपको नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि अभी महत्वपूर्ण नहीं रहा है, अब आपसे एग्जाम में कभी नहीं पूछा जाएगा। तो संचालन समिति के माध्यम से, इसकी एक संचालन समिति होती थी, स्टीयरिंग कमेटी, उसके माध्यम से आर्थिक सुधारों के परिप्रेक्ष्य में योजनाओं के कार्यान्वयन का, का आप निरीक्षण करें। यानी कि हम जो भी योजनाएं बना रहे हैं, देखिए उन्नीस दो हज़ार दो आते आते हमारे यहां आर्थिक सुधार पूरी तरह से घर कर गए थे। आर्थिक सुधार हमें और बढ़ाने हैं, हमको और ज्यादा सुधार करने हैं, इस बात पर तो कोई शक अब रह नहीं गया था। इक्यानवे से आर्थिक सुधार शुरू हुए थे, 2002 तक आते आते ये पूरे देश में आम सहमति बन गई थी कि यार आर्थिक सुधार बहुत अच्छी चीज है, इससे देश का बहुत फायदा हो रहा है। तो आर्थिक, तो अब क्या था, हम जो भी योजनाएं बना रहे हैं, अब ये समय आते आते सरकारें ये चाहती थी कि आर्थिक सुधारों की गति को और तेज किया जाए। अगर आर्थिक सुधार में हम कहीं पर धीमे जा रहे हैं तो उस गति को हम बढ़ाएं, उस गति को हम बहुत तेज चलें, एक्सप्रेस गाड़ी की स्पीड से जाएं। तो हम जो भी आर्थिक नीतियां बना रहे हैं, आर्थिक सुधारों के परिप्रेक्ष्य में उनका कार्यान्वयन ठीक से हो रहा है कि नहीं हो रहा, मतलब ये सारी योजनाएं आर्थिक सुधारों को बढ़ावा दे रही हैं या नहीं, ये एक निरीक्षण आप करें। ये भी एक काम इनको दिया गया कि आप सारी योजनाओं का आप चेकअप करें कि भाई आर्थिक सुधारों के, के खिलाफ तो नहीं जा रही है कहीं ये, कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है कि इस योजना से आर्थिक सुधारों को हानि पहुंच रही है, ये एक चीज आप देखें। और दूसरा, और वो वो एक अधिकार क्षेत्र जिसने दरअसल योजना आयोग को एक कुछ ज्यादा ही शक्तिशाली संस्थान में परिवर्तित कर दिया, वो ये था कि विभिन्न केंद्रीय मंत्रालयों की प्रगति का प्रबोधन, यानी कि प्रबोधन मतलब मॉनिटरिंग, कि अलग-अलग जो केंद्रीय मंत्रालय हैं वो अपने कामों को ठीक से कर रहे हैं या नहीं, ये आप चेक करके रिपोर्ट दो।
अब आप समझे, अब आप सोचिए, केंद्रीय सरकार में कैबिनेट मंत्री कौन होता है? एक वरिष्ठ नेता होता है, बड़ा नेता होता है जो चुनाव जीत के आया होता है, बहुत बड़ा राजनेता होता है कि नहीं होता? जो आदमी केंद्रीय सरकार में कैबिनेट मंत्री बनता है, वो अपने मंत्रालय को कैसे चला रहा है उसकी जांच और उसकी रिपोर्ट अब कौन करेगा? योजना आयोग। आपको समझ में आया कि नहीं आया? इस एक बिंदु के कारण अचानक योजना आयोग का जो ओहदा हो गया, योजना आयोग का जो दर्जा हो गया, वो पूरी कैबिनेट से बड़ा हो गया। मतलब ये ऐसा एकदम स्पष्ट हो गया कि कैबिनेट से इनका दर्जा ऊपर हो गया, योजना आयोग का दर्जा कैबिनेट से ऊपर चला गया। सारे कैबिनेट मंत्री, आपको ऐसे अनेकों फोटो देखेंगे, योजना आयोग का उपाध्यक्ष कैबिनेट मंत्री को मीटिंग के लिए बुला सकता है कि आइए भाई आपके विभाग की जांच करनी है, जरा आइए मिलिए, और बताएगा कि यार आपके विभाग ने तो कुछ किया ही नहीं इस साल, इतनी सारी योजनाएं थी, देखिए कुछ किया ही नहीं आपने। और क्योंकि ये रिपोर्ट प्रधानमंत्री को जाएगी तो कैबिनेट मंत्री कहेगा, क्या कहेगा? सॉरी सर करता हूं। आप समझ रहे हैं, आपको फर्क समझ में आया? अब तक अब तक कैबिनेट मंत्री जो था बहुत शक्तिशाली था कि नहीं था? लेकिन अब शक्तिशाली कौन हो गया? योजना आयोग हो गया। इसीलिए आप देखेंगे 2004 से 14 तक जब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे तो अक्सर यह कहा जाता था कि प्रधानमंत्री के बाद इस देश में दूसरा सबसे शक्तिशाली व्यक्ति कोई है तो वो मोंटेक सिंह अहलूवालिया हैं। मोंटेक सिंह अहलूवालिया कौन थे? योजना आयोग के उपाध्यक्ष थे। उनसे उनकी बात को कोई कैबिनेट मंत्री टाल नहीं सकता था, क्योंकि सबकी रिपोर्ट यही बनाते थे, सबकी रिपोर्ट यही बनाते थे। मनमोहन सिंह के बहुत खास थे, बहुत बड़े अर्थशास्त्री थे मोंटेक सिंह अहलूवालिया, और उनको मनमोहन सिंह ने खास तौर पे बुला के योजना आयोग का उपाध्यक्ष बनाया, और सब सबको पता था कि भाई ये व्यक्ति जो है इसकी बात तो माननी ही पड़ेगी। तो एक पदानुक्रम में एक तरह से ये सुपर मंत्रिमंडल की तरह उभरा, ठीक है। और उपाध्यक्ष प्रधानमंत्री के बाद, यहां बाद होना चाहिए, प्रधानमंत्री के बाद सबसे शक्तिशाली व्यक्ति बनकर उभरा। कि अब देश में सबसे शक्तिशाली तो भारत में प्रधानमंत्री है, लेकिन प्रधानमंत्री के बाद दूसरा सबसे शक्तिशाली व्यक्ति कोई बना तो वो योजना आयोग का उपाध्यक्ष बना। ठीक है, आपको समझ में आ रहा है कितनी बड़ी शक्ति बन गई। अब आते हैं राज्यों पर। राज्यों के लिए सीधे सीधे प्लानिंग योजना आयोग नहीं करता था, ठीक है, लेकिन राज्यों को जो पैसा मिलता था, जो मद मिलता था केंद्र से, उस पर नियंत्रण अभी भी योजना आयोग का था, और वो राज्यों को भी मापने योग्य लक्ष्य निर्धारित करके देता था। तो आप, बहुत समय हो गया अब इस बात को खैर, लेकिन आप अगर देखेंगे उस समय क्या होता था कि हर फाइनेंशियल ईयर शुरू होने के पहले जितने भी राज्यों के मुख्यमंत्री थे सबके सब लाइन लगाते थे योजना भवन के बाहर।
आपको रोज अखबार में फोटो मिलेगा कि आज बिहार के मुख्यमंत्री ऐसे गुलदस्ता लेके मोंटेक सिंह अहलूवालिया को दे रहे हैं, कल तमिलनाडु के मुख्यमंत्री गुलदस्ता देके मोंटेक सिंह अहलूवालिया को दे रहे हैं, फिर उड़ीसा के मुख्यमंत्री ऐसे गुलदस्ता लेके मोंटेक सिंह अहलूवालिया से मिलने गए हैं। अखबारों में ये फोटो छपती थी फ्रंट पेज पे। तो आप ऐसे बी लाइन जिसे कहते हैं ना, एक लाइन लगती थी मुख्यमंत्रियों की योजना आयोग के उपाध्यक्ष से मिलने के लिए, क्योंकि उनको पता था कि हमको मापने योग्य लक्ष्य जो है वो योजना आयोग देता है और हमको उन लक्ष्यों को हम पूरा कर रहे हैं कि नहीं, इसकी रिपोर्ट भी योजना आयोग बनाएगा, तो हमें कितनी वित्तीय सहायता मिलेगी, ये सब कुछ योजना आयोग के हाथ में है। तो आप देख सकते हैं कि योजना आयोग जो है, जो कि न एक, न एक संवैधानिक बॉडी है, न एक वैधानिक बॉडी है, किस तरह से वो एक सुपर मंत्रिमंडल की तरह उभरा और भारत में शायद सबसे शक्तिशाली निकाय के तौर पर वो स्थापित हो गया। तो इस तरह से हमने देखा कि योजना आयोग के कार्यों का इस तरह का विस्तार हो गया कि देश में सबसे ज्यादा शक्तिशाली संस्थान के तौर पर योजना आयोग जो है वो उभर कर आया, वो निकल कर आया। अब आते हैं भाई इस कहानी का अंत कैसे हुआ। योजना आयोग इतना शक्तिशाली था, इतना एक बलशाली संगठन था, संस्थान था, तो उसके समापन की प्रक्रिया दरअसल कैसे हुई? तो देखिए 2014 में जब नरेंद्र मोदी चुनाव जीते, जब भारत में नई सरकार आई, तभी से इस बात की चर्चा बहुत जोरों पर थी कि योजना की जो प्रक्रिया है इसमें आमूल चूल बदलाव देखने को मिलेगा। यह बात एकदम तय थी, सबको पता थी। हम जो भी लोग उस समय पढ़ते थे, पढ़ाते थे, हम लोग भी अध्यापक थे, हम सभी को इस बात का अंदाजा था, क्योंकि नरेंद्र मोदी एक बड़े अलग तरह के विचारधारा के साथ, एक बड़ी अलग तरह की ऊर्जा के साथ, एक बड़ी अलग तरह की, जिसको हम कहते हैं योजनाओं के साथ जीत कर आए थे। तो इस बात का सबको बड़ा स्पष्ट अंदाजा था कि जिस तरह से देश में योजनाएं बनती हैं वो प्रक्रिया जरूर बदलेगी, ये सबको अंदाजा एकदम स्पष्ट था। अब ये बदलेगी कैसे, ये एक सोचने वाली बात थी, ये एक शोचनीय बात थी। तो उसको लेकर देखिए महत्वपूर्ण बात ये थी कि योजना आयोग में एक, अगर मैं आपको बताऊं कि सबसे महत्वपूर्ण कमी क्या थी, कि वो पूरी तरह से केंद्रीय था। ये बात तो आप समझते हैं ना कि योजना आयोग जो है वो पूरी तरह से केंद्रीय जो है, केंद्र के दबदबे में था, और राज्य जो है वो केंद्रीय योजना आयोग के एक तरह से नीचे आ गए थे। योजना आयोग पूरी तरह से उन पर राज करता था, उन पर एक तरह से तानाशाही जैसी चलाता था। तो एक मुख्यमंत्री के तौर पर नरेंद्र मोदी बार बार ये आरोप लगाते थे कि ये किस तरह की तानाशाही है। तो निश्चित था कि जब नरेंद्र मोदी मुख्यमंत्री से प्रधानमंत्री बने तो वो एक राज्यों का परिप्रेक्ष्य लेकर यहां पर आएंगे, क्योंकि मोदी जो थे वो तीन बार मुख्यमंत्री रहे थे, तो उनको राज्यों का परिप्रेक्ष्य का अंदाजा था। तो ये ये हमको सबको समझ में आता था कि कुछ तो इसमें परिवर्तन लाएंगे। तो अब इसमें क्या हुआ, विचार यह था कि यह संस्थान जो है इसको सुधारा जाएगा या फिर एक नया संस्थान ही बनाया जाएगा, यह स्पष्ट नहीं था। आखिरकार 1 जनवरी 2015 को सरकार ने कह दिया कि हम भाई इसको नहीं सुधारेंगे, हम योजना आयोग को समाप्त कर रहे हैं। सरकार ने यह स्पष्ट कर दिया। उसके लिए सरकार ने एक इंडिपेंडेंट इवैल्यूएशन ऑफिस बनाया था, स्वतंत्र मूल्यांकन कार्यालय। इसने जून 2014 में प्रधानमंत्री मोदी को एक रिपोर्ट दी थी और उस रिपोर्ट के आधार पर सरकार ने निर्णय, निर्णय लिया कि हम Planning Commission को, योजना आयोग को पूरी तरह से समाप्त कर रहे हैं। अब एक बार देख लेते हैं जल्दी से कि उस रिपोर्ट के कुछ प्रमुख अंश क्या थे। उस रिपोर्ट के प्रमुख अंश ये थे कि हमने योजना आयोग को जिन परिस्थितियों में बनाया था वो परिस्थितियां एकदम अलग थीं। वो परिस्थितियां कैसी थी कि हमारा देश जो था वो एक बड़ा ही नवजात लोकतंत्र था, तभी नया नया लोकतंत्र बना था और हमारे देश की जो व्यवस्था थी, जो अर्थव्यवस्था थी, वो बेहद कमजोर थी या नहीं थी? ये तो यार मैं आपको economics में कब से पढ़ा रहा हूं अब कि जब हम आजाद हुए हमारी सामाजिक आर्थिक दशा बेहद कमजोर थी। और देखिए, जब भी आप कभी आपातकालीन, एक तरह से देश में आपातकालीन जैसी स्थिति थी कि हमारे देश में ना तो संसाधन थे, ना कोई विकास हुआ था, लोकतंत्र भी एकदम नया था और नए नए राज्य जो हैं मतलब वो बन रहे थे, राज्यों का पुनर्गठन बार बार चल रहा था, तो भाषाई तौर पर अनेकों भेदभाव थे, इस प्रकार की समस्याएं रोज रोज उठ के आ रही थी। तो जब भी कभी इस प्रकार की आपातकालीन परिस्थिति आती है तो अक्सर केंद्रीय प्रभुसत्ता जो है वो काम आती है। आप पॉलिटी में भी ये पढ़ेंगे, आप देखिएगा आपातकाल जब होता है तो आपातकाल में क्या होता है, केंद्र शक्तियां अपने हाथ में ले लेता है, ज्यादा से ज्यादा शक्तियां, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि आपातकाल के समय एक व्यक्ति का अगर शासन है तो वो सही प्रणाली होती है। तो आपका जब देश आजाद हुआ तो आपकी परिस्थिति इतनी खराब थी कि उस समय योजना आयोग जैसे एक संगठन का औचित्य था, जो कि कैसे प्लानिंग करता था, शीर्ष से नीचे, टॉप डाउन जिसे हम कहते हैं, कि आप सबसे ऊपर बैठे हैं और आप अपने नीचे वालों के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, इसको हम कहते हैं टॉप डाउन प्लानिंग। ठीक है, तो आप टॉप डाउन प्लानिंग कर रहे हैं कि आप सबसे ऊपर बैठे हैं, आप केंद्र सरकार में हैं और आप सबके लिए प्लानिंग आप ही कर रहे हैं, क्योंकि आपकी परिस्थितियां उस तरह की थी। ठीक है, तो इसमें क्या था, एक गतिशील केंद्र था और कमजोर राज्य थे। जो भी संसाधन थोड़े बहुत थे भी वो केंद्र के पास थे। प्रगति भी कौन करना चाहता था, केंद्र करना चाहता था। राज्य तो बेहद कमजोर थे। ठीक है, राज्यों का इनफैक्ट आप देखेंगे पुनर्गठन भी चलता रहता था बार बार। तो उस समय ये केंद्रीय शासन प्रणाली बिल्कुल सही थी कि आपने योजना आयोग बनाया और आपने केंद्रीयकृत तरीके से शासन चलाया। लेकिन आजादी के इतने साल बाद परिस्थितियां बदली कि नहीं बदली?
अब राज्य सशक्त हो गए, अब आपकी अर्थव्यवस्था कमजोर नहीं है, अब आपका लोकतंत्र कमजोर नहीं है, तो ये सारी, अब आपके यहां राज्य में कोई ऐसी अलगाववादी शक्तियां नहीं है कहीं पर भी, तो ये परिस्थितियां बदल गई। तो इन बदली परिस्थितियों में वास्तव में ये जो आपका योजना आयोग था, जो एक केंद्रीय बिंदु था और शीर्ष से नीचे दृष्टिकोण से जो नियोजन कर रहा था, ये वास्तविकता में विकास में बाधक बन रहा था। कि आपके यहां राज्यों की जो विचारधारा है, राज्य जिस तरह का जो प्रसार चाहते हैं, जिस तरह का विकास चाहते हैं, उसका समावेशन ये नहीं कर पा रहा था और ये विकास में बाधक बन रहा था। तो उसके लिए, और साथ के साथ अब ये इतनी विशाल और इतनी पुरानी संस्था हो गई थी, एक बरगद का पेड़ जैसा ये बन गया था कि इतने सालों से है, हर जगह इसकी व्यवस्था है, एक बहुत बड़ी संस्था ये बन चुकी है, तो इसको बदलना अब दरअसल संभव नहीं था। इसके लिए हमको नई संस्था बनाना पड़ेगा, यही सही उपाय था। ये इस समिति ने अपनी अनुशंसा करके दी। ठीक है, एकदम स्पष्ट अनुशंसा समिति, समिति ने ये कर दी कि भाई हमको, और उन्होंने क्या बोला कि इसकी जगह पर हमको सुधार एवं समाधान आयोग का गठन करना चाहिए। समिति ने एकदम क्लियर कर, और देखिए हैरानी की बात यह है कि ये जो आईईओ थी ये योजना आयोग के ही अधीन थी, तो योजना आयोग की ही एक के ही एक भाग से बनी समिति ने यह कह दिया कि योजना आयोग को आप खत्म कर दीजिए पूरी तरह से और उसकी जगह सुधार एवं समाधान आयोग बनाइए। इसमें कौन-कौन लोग होने चाहिए, जल्दी समझिए इस बात को। विषय विशेषज्ञ लीजिए कि आप अलग-अलग विषय जो हैं, भले ही वो अर्थशास्त्र हो, भले ही वो सड़कों को बनाने के विशेषज्ञ हो, भले ही वो वैज्ञानिक हो, भले ही वो डेयरी क्षेत्र के विशेषज्ञ हो, कृषि के विशेषज्ञ हो, अनेकों प्रकार के विशेषज्ञों को लीजिए और इसको मंत्रालय की संरचना से एकदम मुक्त रखिए। ऐसा नहीं कि कृषि वाले विशेषज्ञ जो हैं वो कृषि मंत्रालय के अंतर्गत काम करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। मंत्रालय संरचना से पूरी तरह से मुक्त होना चाहिए और व्यापारिक और औद्योगिक संगठनों के भी प्रतिनिधि इसमें होने चाहिए, सिविल सोसाइटी के प्रतिनिधि उसमें होने चाहिए। नागरिक समाज जो होता है, जो लोग समाज के बीच में रहकर सक्रिय काम करते हैं, उन लोगों के भी प्रतिनिधि जो हैं वो यहां पर होने ही चाहिए। और अकादमिक जो है, जो, जो मतलब एकेडमिक्स जो होते हैं, जो मतलब प्रोफेसर्स हैं, रिसर्चर्स हैं, उनको भी पूर्ण समय प्रतिनिधि बनाइए कि ऐसा कि नहीं कि उनको हम सलाह ले रहे हैं उनसे, उनको आप इसका पूरे टाइम का सदस्य बनाइए। तो एक इस तरह की सुधार और समाधान आयोग का इन्होंने अनुशंसा की कि ये एक बॉडी हमको बनानी पड़ेगी, सुधार एवं समाधान आयोग। हमें योजना आयोग को पूरी तरह से समाप्त कर देना चाहिए। ये इस रिपोर्ट ने अनुशंसा हमको करके दी। सुधार और समाधान आयोग जो है, इसके पास क्या-क्या काम दिए गए थे? इसको काम दिए गए थे कि केंद्र और कि ये देखिए इसके काम थे केंद्र, अ, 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 माफ कीजिएगा, ये समाधान केंद्र की तरह रहेगा कि जो भी समस्याएं आएंगी उन सबका समाधान केंद्र जो है ये सुधार और समाधान केंद्र बनेगा। ये महत्वपूर्ण बात है, समाधान आयोग बनेगा और एक विचारों के कोष की तरह काम करेगा। यानी कि ये स्तर है, स्टार नहीं।
ठीक है, विचारों का कोष मतलब होता है ना कि आइडियाज बहुत सारे होंगे इसके पास, कि एक जिले के स्तर पे कोई विचार अच्छा काम किया वो इसके पास होगा। मान लीजिए चिली देश में कोई कोई विचार बढ़िया से काम किया वो इसके पास होगा। दुनिया में अलग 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 परिप्रेक्ष्यों में अलग अलग समयों पर जो अलग अलग मॉडलों ने अच्छा काम किया है उन सबकी जानकारी इसके पास होगी। तो ये एक तरह के समाधान केंद्र के रूप में काम करेगा, विचारों के कोष के रूप में कार्य करेगा। ठीक है, ये इसमें काम करेगा। और इसमें क्या होगा, जिले से लेके विश्व के देशों तक जहां पर भी आपको लग रहा है कि भाई कोई बड़ा अच्छा प्रयोग हुआ और उस प्रयोग से बड़ा अच्छा परिणाम निकला, तो उन सारी चीजों का संकलन एक साथ किया जाएगा। ये एक बहुत महत्वपूर्ण चीज यहां पर इसमें आएगी। ठीक है, इस बात को आप समझ रहे हैं। तो ये एक महत्वपूर्ण बिंदु है जो आपको समझना है कि एक तरह का थिंक टैंक होगा, बहुत सारी चीजें, बहुत सारे रिसोर्स होंगे इनके पास ताकि ये अच्छे समाधान दे पाए। ठीक है, इसके अलावा ये प्रणालीगत सुधार सुझाएगा कि भाई आपकी जो प्रणाली है जो किसी चीज को लगाने की, कोई काम करने की, उसमें क्या कमियां हैं, उसमें क्या सुधार चाहिए वो बताएगा। और आने वाली नई चुनौतियों को भी ये पहचानेगा कि अब दुनिया भर में कहां कहां चुनौतियां आ रही हैं, उनमें से कौन सी चुनौती हमारे तक आ सकती है, अगर ये चुनौती आई तो उसका समाधान करने के हमारे पास क्या उपाय उपलब्ध हैं, उपस्थित हैं, इन सारी चीजों पर भी ये जो है काम करेगा। तो ये इसका काम था सुधार और समाधान आयोग का। अब हम दोबारा से एक बार मेरे ख्याल से वापस चलते हैं रिपोर्ट की अनुशंसाओं पर। योजना आयोग जो काम करता है, ये काम उन निकायों को दिए जाएं जो उस क्षेत्र के लिए बनाए जा रहे हैं, कि आप अनेकों क्षेत्रों के लिए अनेकों निकाय बनाइए। यानी कि ऐसा नहीं हो कि पूरे देश में योजनाएं बनाने के लिए बस एक योजना आयोग नाम की ही संस्था हो। अलग अलग क्षेत्रों में काम करने के लिए, योजनाएं बनाने के लिए आप अलग अलग निकाय बनाइए और ये सुधार और समाधान आयोग जो है ये उनकी सहायता करे, उनको प्रेरित करे, उनको उनको सहायता जो है सदा उपलब्ध कराए। ये इस प्रकार का काम हो। और योजना आयोग से आप काम के टुकड़े कर दीजिए और जो टुकड़ा जिस निकाय से संबंधित है वो उस निकाय को आप दे दीजिए। राज्यों को प्राथमिकता तय करने में केंद्र के निर्देशन से स्वतंत्रता, ये मोदी इफेक्ट है। मैंने आपको बताया था ना कि मोदी मुख्यमंत्री रहकर आए थे तो उनको पता था कि भाई राज्य जो हैं वो अपनी समस्याओं को बेहतर समझते हैं कि नहीं। तो यह स्पष्ट था कि राज्य की केंद्र जो कहता है कि भाई हम दिशा निर्देश देंगे कि आपको विकास कैसे करना है, राज्य को उसको मानना ही पड़ेगा। योजना आयोग में ऐसे ही होता था क्या कि हमें किस किस तरह का विकास चाहिए, ये योजना आयोग आपको सूची बना के दे रहा है कि भाई इन पांच चीजों को नापेंगे हम, इन पांच चीजों पर हमको मात्रात्मक सुधार देखना ही देखना है। ऐसा योजना आयोग सूची बना के देता था।
लेकिन अब क्या है कि राज्य जो है वो बेहतर जानते हैं अपनी परिस्थितियों को और राज्य अपनी प्राथमिकता तय कर सकते हैं कि भाई हम किस क्षेत्र किस क्षेत्र में पहले विकास चाहते हैं, तो इस चीज में केंद्र के दिशा निर्देशों से राज्य को मुक्ति दी जाए। दीर्घकालिक चिंतन के लिए थिंक टैंक बनाया जाए कि अर्थव्यवस्था का मतलब जो होता है, आर्थिक नियोजन का मतलब सिर्फ यह नहीं है कि हम आज आने वाली समस्याओं का सामना कर लें, उसका मतलब यह भी है कि 10 साल बाद हमारी नीति क्या होगी, 25 साल बाद का हमारा लक्ष्य क्या है। यह भी आपको कहीं ना कहीं एक, आप भले ही उसके लिए आज बहुत ज्यादा कुछ कर नहीं सकते, लेकिन आपको नजर उस लक्ष्य पे होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। तो यह बहुत महत्वपूर्ण बात है। तो एक आप ऐसा थिंक टैंक भी बनाइए जो वो दीर्घकालिक चिंतन भी कर रहा हो। आपकी सारी ऊर्जा केवल आज की समस्याएं सुलझाने में नहीं जानी चाहिए, लंबे भविष्य की प्लानिंग जो होती है, दीर्घकालिक प्लानिंग जो है, उस पर भी ध्यान दिया जाना चाहिए। यह अनिवार्य है, यह आवश्यक है। और राजस्व आवंटन का काम, भाई संवैधानिक संस्थान आपने बना तो रखा है वित्त आयोग, तो आपने अगर संवैधानिक संस्थान बनाया है तो राजस्व आवंटन का काम जो है ये आप वित्त आयोग के माध्यम से ही करें, इसमें किसी अन्य संस्थान का योगदान नहीं होना चाहिए। ये यहां पर स्पष्ट हुआ, ये भी उसकी एक अनुशंसा थी। ठीक है, तो आगे जाकर जैसा कि हमको पता है कि हमने नीति आयोग बनाया और ये जो सुधार और समाधान आयोग को लेकर जो अनेकों अनुशंसाएं थी, अनेकों जो रिकमेंडेशंस थे, ये हमने नीति आयोग की जो संरचना है उसमें उनको समाहित करने का प्रयास किया। चलिए, तो आज हमने योजना आयोग की भारत की जो नियोजन की यात्रा है उसमें उसके कंट्रीब्यूशन को, उसके योगदान को समझा, किस तरह से वो बना, किस तरह से वो शक्तिशाली हुआ और किस तरह से 2015 में उसका पटाक्षेप हो गया, उसका समापन हो गया। अब आज का प्रश्न है, बहुत ही ज्यादा आसान है, योजना आयोग आधुनिक काल में अव्यवहारिक हो गया था, चर्चा करें। बहुत ही आसान है यार ये तो, आज के लेक्चर के पे सीधा सीधा आधारित है कि आधुनिक काल में ऐसे क्या परिवर्तन हुए जिनके कारण योजना आयोग जो है वो एक संस्थागत तौर पर अव्यवहारिक हो गया था। बस ये चर्चा आपको करनी है, यही आपका आज का प्रश्न है। फिर से मैं कह रहा हूं, बहुत लंबे उत्तर ना लिखें, केवल बिंदुवार लिखें, 2 3 4 बिंदु भी अगर आप लिख पाते हैं तो वो बहुत अच्छी बात है। इस क्लास की प्रेजेंटेशन जो है ये आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पर, atuljain UPSC गाइडेंस। ठीक है, ये आप ध्यान रखें, इस चैनल से जुड़ें, इस चैनल पे आप, आपको प्रेजेंटेशन मिलेगी। ठीक है, क्लास जैसे ही आपकी आप, आप देखेंगे उस क्लास के समाप्त होने के कुछ ही समय बाद आपको प्रेजेंटेशन वहां पर मिल जाएगी। और मेरे साथ जुड़े रहिए, अर्थशास्त्र को पढ़ते रहिए, इसका आनंद उठाते रहिए और सीखते रहिए। मेरे साथ आज जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.